Hello Student Class 6 NCRT Solution Exercise 6.1 Integers Page No. 122 का हमने 9th नमबर तक Question जो था कर लिया था इस Chapter का अभी हम 10th नमबर सम देखे करने जा रहे 10th नमबर सम देखे क्या है Draw a number line and answer the following यानि कि यहाँ पे कुछ statements दिये हुए है पहला number statement क्या दिया है और A number Which number will we reach if we move 4 numbers to the right of minus 2 यानि कहने का मतलब है कि minus 2 से अगर हम 4 नमबर तक आगे move करते हैं किस साइड में? राइट साइड की और अगर move करते हैं तो हम कौन से नमबर पर पहुँचेंगी यहाँ पे draw करने तो बोला ही है तो हम draw करके देखते हैं ठीक है तो माल लीजी कि integers की number line हमने इस तरह से बना लिया और हमेशा यह arrow देना है आप ध्यान रखेगा ठीक है अब यहाँ पे हमने 0 कर दिया बीच में यहाँ 1 यहाँ पे 2 यहाँ पे 3 यहाँ पे 4 5 6 इधर हमने minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 यहाँ पे बोला क्या है minus 2 से हम अगर right side 4 number तक आगे जाएंगे यानि कि minus 2 से जाना है एक यह हो गया हमारा दो हो गया हमारा यह 3 हो गया और यह हमारा 4 हो गया यानि कि अगर हम minus 2 से 4 number right की और जा रहे हैं तो हमारा कौन से अंग पे पहुँच रहा है यह क्या है which number will we reach if we move 5 numbers to the left of 1 अब यहाँ पे हमने फिर से एक number line ड्रॉ किया हमने फिर से एक number line ड्रॉ किया अब हमने फिर इसमें देखे क्या बोल रहा है कि 5 number move करना है 1 से left side की और देन हम फिर से यहाँ पैसे बना ले रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 अब हमें क्या बोल रहा है हमें 1 से जाना है 5 number यह हमारा मान ले जिए 1 है यहाँ पे क्योंकि यह positive में था हमें 5 नमबर जाने है एक एक हमारा यहाँ 0 हो जाएगा दूसरा हमारा 1 हो जाएगा तीसरा, चौता, पांचवा हमने इधर की और अपना जर्नी इधर की और हम गये यानि left side की और बोला है तो हम left side जब जाएगे तो इसका हमारा answer होगा B का हमारा answer हो जाएगा minus 4 ठीक है इस तरह से हमने A नमबर और B नमबर solve कर लिया, C नमबर देखे क्या कह रहा है यानि कि अगर number line पे हम minus 8 से minus 13 की और जा रहे है तो हम कौन सी दिसा में जा रहे है यानि ये direction कह रहा है हम कौन सी दिसा में जा रहे है left right किधर जा रहे है, ये पूछ रहा है माइनस 1 कर दिया, माइनस 2 कर दिया, माइनस 3 कर दिया, माइनस 4 कर दिया, माइनस 5 कर दिया, माइनस 7 कर दिया, माइनस 8 कर दिया, माइनस 9 कर दिया, माइनस 10 कर दिया, माइनस 11, माइनस 12, माइनस 13, माइनस 14, माइनस 15, ठीक है इस तरह से क्या बोल रहा है, माइनस 8 से हमें जाना है, किस दिसा की ओर पूछ रहा है, अगर 13 की ओर हम जाएंगे, अगर हम माइनस 8 से जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं, हम लेफ्ट साइट जा रहे हैं, ठीक है, माइनस 30 नहीं रहा हमारा, हम किधर गए, लेफ्ट की ओर गए मैं माइनस 8 से इसका आंसर हम लिख सकते हैं we have to move on left side of माइनस 8 यह इसका आंसर हो जाएगा C नंबर का अब D नंबर क्वेश्ट if we are at minus 6 on the number line in which direction should we move to reach minus 1 वही से मैं direction बोल रहा है कि अगर हम minus 6 से minus 1 क्योर जाएंगे तो हम कौन सी direction में जा रहा है यहाँ पर minus 6 से 1 क्योर पूछा है ठीक है तो चलिए हम number draw कर लेते है draw तो करना ही है कि उसने draw बोलना है करने के लिए इसलिए हमें draw कर दिया अब यहाँ पर हम थोड़ा सा positive number बनाएंगे हो गया अब देखिए यह रहा minus 1 और minus 6 minus 6 से minus 1 क्योर जाना है क्या रहा है we are minus 6 the number and in which direction should we move to reach minus 1 अगर minus 6 से minus 1 के और move कर रहा है तो कौन सा direction होगा हमारा right हो जाएगा इधर के उड़ जा रहा थी हमारा right direction होगा हम इसका answer क्या लिख सकते है we will move right side we will move right side यह हमारा answer हो गया किसका D number का इस तरह से हमने 10th number sum जो एक एक करके A, B, C, D जो थे वो solve कर लिए है I hope so आपको अच्छे समझ में आया हो अभी तक कि पूरे 10 chapter के जितने पी मैंने sum बता है वो सारे आपको अच्छे समझ में आया हो इसके मैंने प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हो मैंने सारे एक से लेके पूरे 6.1 chapter का पूरा वीडियो डारा रखा अगर आपको कोई भी डावट हो तो प्लीज कॉमेंट से समझ में पर कॉमेंट करें और जरूर आस्क करें और पूछे ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से समझा सकूँ और अप तक के लिए मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में बबा और थैंक यू